जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आज की वीडियो हमारी कुछ दीपक के रिलेटेड है कि किस तरीके के दीपक हमें कब जलाना चाहिए तथा किस तरीके से जलाना चाहिए जिससे कि हमें हमारे पूजा का फल पूरा मिल सके। और ये हम आपको अगर वीडियो सही लगे, अच्छा लगे तो हमारे चैनल सब्सक्राइब भी कीजिएगा और औरों तक शेयर भी कीजिएगा। तो आइए चलते हैं पहली दीपक के बाद। सबसे पहले हम चलते हैं इस मिट्टी के दीपक के लिए। इसे हमें बोलते हैं पनती दीपक, क्योंकि इसमें ये चोच बनी हुई होती है, तो ये कांगुड़ा जो बना हुआ होता है तो ये पनती दीपक कहते हैं। तथा इसमें हमें किस तरीके की बाती लगानी चाहिए, इसमें हमें लाम लंबी वाली बाती के दीपक इसमें लगाते हैं। इस तरीके के बाती लगाकर हमें लगाना चाहिए। और ये दीपक का मुंह हमें भगवान की तरफ ऐसे कर कर नहीं जलाना चाहिए, इसे हमें अपने साइड कर कर जलाना चाहिए। तो भगवान के साइड ऐसे कर कर जलाने से भगवान को तपन महसूस होता है, जिससे कि हमारा भी मानसिक जो स्थिति होता है वो भी टेम्परेचर हमारा गर्म होता है, बहुत उत्तेजना वाले हम हो जाते हैं। अगर यही दीपक का मुंह हमारे साइड रहता है तो हमारी निगेटिविटी को दूर करता है और पॉजिटिविटी से हमें भरपूर कर देता है। तो ये होता है पहला पंक्ति दीपक। तो ये जाना आपने पंक्ति दीपक। दूसरी दीपक मैं बता दूं आपको निरंजन दीपक। तो ये है निरंजन दीपक। तो निरंजन दीपक किसी भी तरीके का आपको हो सकता है, ये खुलने वाला भी होता है और बिना खुलने वाला भी होता है। तो इसमें आपको अगर चोच निकले हुए होते हैं तो उसको हमें बोलते हैं वही बटी निरंजन, इस निरंजन दीपक। तो इसमें अगर कांगूड़े लगे हुए हैं आपके और ये भी डमरू भी हैं और कांगूड़े भी हैं चार पांच, तो हम उसमें केवल घी के बाती लगाने हैं, उसमें हमें तेल की बाती नहीं लगानी। इसमें तो कोई कंगूड़ा नहीं है तो हम इसमें तेल की भी बाती लगा सकते हैं और इसमें हमें तेल की बाती ही लगानी चाहिए। यही इसी तरीके के दीपक में अगर चार पांच वाली जो होते हैं चोच निकले हुए होते हैं, उसमें अगर हम तेल का बाती अगर जलाते हैं तो हमारी संपत्ति धीरे धीरे ख़त्म होती है। एक रुपया कमाते हैं और वही हमारे सवा रुपये खर्च होता है। अच्छा, तो मैंने ये कि इसको हमने वैसे तो इसका नाम है वटी निरंजन दीपक, तो ये गोल होता है, इसमें कोई कंगूरा नहीं होता है, तो इसे वटी निरंजन दीपक इसको कहते हैं। अगर इसी में चोंच लगा रहता है तो निरंजन दीपक हम कहते हैं। तो इसमें हम घी और तेल दोनों ही डालकर जला सकते हैं।
और ये आपको धन संपदा भी प्रदान करता है। आप किसी तरीके का इसमें घी तेल, तिल का तेल, घी का अथवा सरसों तेल, कोई भी तेल डालकर ऐसे दीपक में आप बढ़ा सकते हैं। अगर इसी में अगर आपको निरंजन दीपक आपको है इसी तरीके के स्टैंड में और पाँच छः कंगूड़ा निकला हुआ है तो उसमें केवल हमें घी का ही दीपक जलाना होता है। तो मेरे पास अभी तो वो वाला दीपक नहीं है। तो ये भी एक निरंजन दीपक के ही गिनती में आता है। तो ये हो गया वटी निरंजन दीपक, इसमें सारे दीपक हम जला सकते हैं। और ये है कुबेर निरंजन दीपक, इसमें बस एक स्टैंड नहीं है जो हैंडल होता है पकड़ने के लिए। तो अगर इसमें हैंडल होगा तो इसको हम कहेंगे कुबेर निरंजन दीपक। तो कुबेर निरंजन दीपक जलाने से हमारे बहुत ही अच्छा फाइनेंशियल कंडीशन अच्छे हो जाते हैं। और इसको भी जलाते हैं जब भी इसको हमें खाली नहीं लगाना चाहिए। जब भी इसे हमें अगर जलाना है तो अगर हम ये बाती डालें, इसमें तो घी के ही बाती डालें, अगर तो इसमें हमें थोड़ा सा फूल, चावल या तिल या लौंग कुछ भी डालकर हमें जलाना है, इसे हमें खाली नहीं जलाना है। तो इसमें बस आपको हैंडल वाली जो होंगी बाती उसमें पकड़ने वाला होता है तो कुबेर निरंजन दीपक इसको हम बोलते हैं। तो इस तरीके से आपको वो वाले दीपक जलानी हुई होती है। वही हम आपको बता दें कि आपको अभी तक पता चला कुबेर निरंजन दीपक, और आपको पांचवा बता दें मिट्टी के गोल दीपक। इसी तरीके के आप देखते हैं मिट्टी का गोल दीपक जिसमें कहीं कोई चोच नहीं बना हुआ है, तो वो जो है तो वो भी दीपक बहुत ही शुभ होते हैं और उसमें घी और तेल दोनों ही हम जला सकते हैं। तो अभी मेरे पास वो गोल वाली बिल्कुल नहीं है क्योंकि ख़त्म हो गया है। तो ये लंबी ये पंक्ति है जिसमें भी चोच नहीं बने हुए होते हैं, वो सिंपल होता है। और मैं बता दूं कि आपको एक होता है आरता दीपक, जिसमें पांच छः कंगूरे निकले हुए होते हैं जो आरती करने के लिए वो होते हैं। तो जो कि पांच ऐसे होते हैं, पांच उसमें दीपक लगते हैं और उसमें भी हैंडल होता है। तो उसको भी हम दीपक जैसे हम लगाते हैं तो उसमें को भी हम खाली नहीं जलाते हैं और उसमें भी हमें घी का ही दीपक लगाना होता है और वो भी शुभता प्रदान करता है। तो ये जो आप तस्वीर पर देख रहे हैं ना आरता दिया इस तरीके से, तो इसे भी हमें घी के ही दीपक में इसे जलाते हैं।
और मैं बता दूं सातवां आपको कि अखंड दीपक। तो ये होता है अखंड दीपक, ये भी गोल होता है और इसमें कोई कांगूरा नहीं है। तो इसमें भी हमें, इसमें हम घी और तेल दोनों ही डाल सकते हैं और हमेशा शुभ प्रदान करता है ये। इसे तो हम अखंड दीपक ही बोलते हैं, मगर जब अखंडता शुभता प्राप्त करनी है तो इसके अंदर भी हमें जब नवरात्रि में जलाते हैं, जब भी रामायण पाठ के लिए चलाना होता है, इसमें भी हमें चावल या लौंग, पैसे अथवा फूल कुछ भी डालकर हम इसको जलाने हैं, खाली इसे नहीं जलानी है। तथा वहीं पे अगर हम चले तो आठवां दीपक हो जाता है आपका आटे का दीपक। तो आटे का दीपक हमें कैसे बनानी होती है, तो आप तो आटा लगाना सभी कोई जानते ही हैं। तो इस तरीके से आप हो जाता है कि ये आप आटे का दीपक, तो आटे के दीपक को कैसे हमें बनाना है, तो ये आटे का दीपक है। आप आटे के दीपक को ऐसे आप ज़रूर ये बनाएं जिससे कि इसकी रोशनी चारों तरफ ये हो। अच्छा, इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आटे के दीप में आप कभी ऐसे इस तरीके के दीपक आपको नहीं बनानी है, नहीं तो सारा खराब हो जाएगा। क्योंकि ये आटे के दीपक में, में बिना चोंच का ही दीपक ये बनाना होता है। कई बार मंदिर में देखने को मिलता है कि चोंच वाले भी दीपक बना लेते हैं, लेकिन आटे के दीपक जब भी बनाए तो बिना चोंच वाले ही दीपक बनाए, जिससे कि हमें चहुदिशी हमारा विकास हो। विष्णु पुराण में वर्णित हमने आपको सारे दीपकों की जानकारी आपको दे दिए हैं। अगर सही ढंग से दीपक अगर हम नहीं जलाते हैं तो पैसे को पानी बना देते हैं यही दीपक। तो आशा करते हैं कि आपको दीपक से रिलेटेड आपको जानकारी अच्छी लगी हुई होगी। अगर कोई दीपक के बारे में कोई कमी आपको लगे तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि किसी दीपक के बारे में हमने आपको सही से जानकारी नहीं दिया, और सही लगे तो बिल्कुल आप औरों तक जानकारी ये दे, जिससे कि उनको भी सही जानकारी प्राप्त हो और उनके घर में धन क्यों नहीं रुक रहा है वो भी पता चले। क्योंकि हो सकता है कि दीपक सही ढंग से उनको नहीं जलाने आती हो, किस तरीके से जलाना चाहिए वो नहीं जला रहे हों, जिसकी वजह से उनके घर की फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं जा रही हो। तो सभी का भला सोचते हुए आप भी दीपक का चयन सही करें और दीपक की बातें भी सही लगाएं, जिससे कि आपको पूजा का पूरा फल प्राप्त हो। फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ, तब तक दे विदा मुझे। मैं शिप्रा, जय श्री कृष्ण, राधे राधे।